हेलो असलावलेकुम विल्कम बेक टू माई चैनल कैसे हैं आप लोग आई है अच्छे ही होंगे तो अभी सुबह का पॉनी छे हो रहा है और उठे तो बहुत देर पहले से ही थोड़ा देर फोन ओन देखी हो कि और उसके बाद चलते दरवाजा खोलेते को कि तो आते ही होंग जब उठेंगे तो आएंगे चाय पीने के लिए को कि चाय तो माम मिलेगा है नहीं चाय पीने के लिए इनको यहीं पर आना होगा तो आते ही होंगे दरवाजा खोल देते हैं जी आ चाबी कहा लग देती है रात में ताला लगाई ना और चाबी दर उदर लगती है कितना ज्यादा गंदा हो गया तो कल जो बारिस हुई लगाता उसकी वज़ा से पुरे दर्वाजा खराब हो गया गंदा लग रहा है सबसे पहले ज्याड़ लगा देते हैं तो जा रहे थे बाहर में ज्याड़ लगाने के लिए लेकिन याद आया कि पीछे का दर्वाजा खुला है और जिया अभी तक सू रही है और सुबा उठके ना ऐसे पीछी में बालकनी में खड़ा उने में बहुत अच्छा लगता है औ जब ग्रीन ग्रीन सा हो जाता ना तो और भी सुबा सुबा देखी ठंडी ठंडी हवा चलती है तो आप लोगो भी दिखा देते हैं तो अभी बरसात का जो टाइम है तो भी काफी अच्छा मौसम हो जाता दो दिन से बारिस तो हो नहीं रही है लेकिन अब है हरा भारा जिस तरह से आया था दिन पर दिन एकदमी पिंक पिंक हो जा रहा है तो बाहर ज़ाड़ी लगा चुके हैं और उसके बाद चलते हैं च्छत पे अब हैइन यह चाहे के लिए मन कर राया है ह कि हाह चाहे ज़ाते चाहे चाहे जा przep कि थिए ठट- तो थोड़ा सा च्छट कम आपन में ça पी तो नीचे में जहां पे तूल जे נ लगी ना टूल फैल कि प्र बञाड़ में करने विख लर्ग गा है तो यहां पर उपर है ब्यर्ग है तो सोच रहें कि थोड़ा सा लेकिना उस में नीचे में तो बाहर में तुल्सी का प्लांट लगा दिये हैं और थोड़ा सा तुल्सी का पत्ता तोड़ की भी ले आए हैं चाय में डालने के लिए इसको यहां पर रख देते हैं अचलते हैं आप लोगों को दिखाते हैं बहुत ही छोटा सा उसमें उपर में दो तीन जड़ था लेकिन जो लगा हुआ था तो उसको नहीं छड़े तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि कहां पर लगाएं तो यह देखे चोटा सा पौधा और बरसाथ का टाइम में भी पानी लगेगा तो अच्छा का सा ग्रोथ हो जाएगा और इ अच्छा के हैं और मेरा चाय वीना रेडी है ताइम आज थोड़ो सा लेट वो गया इनकी वज़न से पहले आवे होते तो चाय पीके और नास्ता बनाने लगते हैं बीना चाय पीए ना फिर एनर्जी नहीं आती है तो चाय पी लेते हैं और इसके बाद चलते हैं जीया के सवस्था क्या बनाना अच्छबा कहा हुआ है हाँ है हाँ है है तुम रात में शोने मज़ा या है निनधाया है हाँ फुलर में सु रहते हैं दोप्रया पर जर्मी में थें कैसा फील हो रहा है है तुम सब्सक्राइब क्या रहा है कि राट बना इंको नीनी नी आए जब तक आप चाठ्ट बात हमको ने सुनाएंगे तक आपको नीन कैसे आएगा है तो हम लोग नास्ता वस्ता कर चुके हैं और वीडियो की एडिटिंग कर रहे थे कभी बारिष काफी तेज वाली आई कभी विद्री लग रहा है जो आज तक नहीं हुआ आज वो होने वाला है और यह आदमी आज तक कभी भी मेरे हाथ का चापने लिए और आप लोग भी इतना खुस मत तो यह कि बड़ा इनको काम है इसलिए मेरे हाथ का चाप ले रहे और आज मेरे हाथ का इतना इंपोर्टेंट है लीजे नहीं देंगे तक यह लीजिए आराम से बुड़ाई दाई वाला हाथ है फीशक गया कोमल तो नहीं है ऐसे कभी अगर प्यार से लिए होते तो हम कितने अच्छे से दिये होते हैं आज काम पड़ा है तो मेरे हाथ का एहमियत समझ में आ रहा है अरे उनलोस कर दीजिए इसका भी हाथ भारी है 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 यहां पता नहीं पासंद है कि दीविए अब हम कैसे बोल दे हेलो असलाहलेकुम विलकूम बैक तो माई चैनल कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे तो अभी सुबर का टाइम है और यहां नास्ता बन रहा है जीए के लिए ब्रेड से करा हैं यह ब्रेड से करें यह ब्रेड से के जैं के साथ और चाय के साथ यहां यहां पर बनने वाला है फ्रेंच टोस्ट तो यही तावी पर बना देंगे जल्दी जल्दी वसे इसको सेख के और दे देते दिया तयार हो रही है और यह लेटे हैं तो दे दें इसको नस्ता फिर आप लगों से मिलते हैं यहां पर ना चीनी दूद और अंडा यह तीनों डाले यही फेट के और इसी में बनाएंगे और एक अंडा ना देखिए आभी ठेके हैं क्योंकि हमको ना समझ में नहीं आता है कि कौन अंडा सही है कौन अंडा खराब है तिसलिए हमको थोड़ा सा डाउट हुआ तो उसको हटा दिया है बच्चों को खिलाने सच्छा है ना कि हटाई दो अगर डाउट है यहां पर ब्रेड भी सिख गया तो उसको दे देते हैं चाई भी एकदम रेड़ी है तो यहां पर मेरा फ्रेंच टोस बन गया है और टीफिन धोने में टाइम लग रहा था रोज कहें कि लेट हो जाता है और सिर्फ ना लंच बॉक्स के लिए क्योंकि अभी हमको सुबा ही इसको ना धोना पड़ता है जब इसकुल से आती है तो निकालती नहीं को थो दो के लाइन हैं और अब सुखाएंगे चैनल यहां पर लिटे हैं मेरे यहां पर कैसा लग रहा हिए जिश को पॉस्थ लिए की मुमी बात कुछ करती है और तो कि वीढ़ी जाती है करी कर दो आ जो आमनेे दिखते आकिस के नीए सामने दिक कि बोली थी किसी दोठो ब्रेड दी जिए गा हम चार ब्रेड दिये थे तूम खा ली बता है जिया तो मेरे पास मेरे पास टाइंड के निया हम थोड़ी लेटी हैं हूँ दू करियो छेता पास बहुत समय यह खाली है बाकी सब आगी कमरे में आना है रखिए एक तो टीसी पेपर भी रख दें अजिया के परस टाइम नहीं बाकी सब के परस टाइम अरे जाएंगे सार अरे रखो दूपी रखें के तो ना यह कमा तो करने दो हम रख दे रहें आप जाएए हमको बोलिए ना क्या लेकि आप दे कमरे में आईएगा कि आपके पास बहुत सारा यह ना कान का हम इनको एक महीने से दिये थे कि इसका जो ठेपी है ना वो धीला हो गया था इसलिए हम पहनते नहीं थे कहीं गिर उर जाएगा पूरे एक महीने बाद यह बन बार कि आ हैं वह इतना जब इसका बन गया रहाए ना तो आप ताइम पर नहीं देते हैं ना अब पहन रहते जाने के लिए कलना फैज पहली बार फात्या किया था फात्या करना बहुत दीन से सीख रहा था तो कल किया थो उम लग सब लोग गये थे और बड़ी खुसी होती है छोटा सा बच्चा होता है यह पार बहुत ही हां बाद में बात करेंगे त्रीफिर लेके आ रहे थे पापा ही तो क्यार होने में लेट गें दूद भी लाना है अच्छा जितना इसका वजन नहीं हो सजाद जदा तो वजन इसके बैग का है तना भारी है कि हमसे नहीं उटता है पत्थर भारी है इसके वर आप नास्ता क्या करें जितना सोचेगा आपी होता है खुद कर लेगा का वरी गुड साबाज पापा इतने देर से लेट के में वालेकूम असलाम जाओ बाबू तो जिया चली गई इसकूल और जूबैर और रेजवान जाना आये थे वह बॉल देखने के लिए कि बॉल बड़ा खुबसूरत लग रहा है यह वह करके अच्छा लग रहता है कि हाँ सब को पसंद आया कि अधर ना पूरा मिट्टी मिट्टी हो गया तो अधर जाडू लगा देते हैं तो चलिए इधर का ना पूरा साफ कर लेते हैं क्योंकि यह जब रात में आये थे ना ओफिस से तो पूरा इनके सूज में मिट्टी लगा था जीया का भी सूज था और आते जाते इधर पूरा मिट्टी मिट्टी और बाहर भी मिट्टी था तो सूज उठा के इनका ठाड़ू लगाते हुए तब बाहर निकलेगे और उधर से जाड़ू लगाके और साफ कर लेंगे जाला अभी बरसात का टाइम है तो जाला बहुत ज्यादा लगता है रोज रोज इसको साफ केज़े फिर भी आपको न कहीं न कहीं दीखेगा ही तो जब हम जाड़ू लगा रहते तो सोचे लाओ इधर का जाला भी साफ कर दें और खिड़की ना साफ रहती है तो अच्छा रहता है तो हाँ तो लगाईए ना तो ड़स्ट लग जाता है तो बस जाड़ू अच्छे से लगा लेते हैं उसके बाद पोछा लगाएंगे और कोशिस यह करेंगे कि इनके आने से पहले मेरा इधर जाड़ू पोछा का काम हो जाए नहीं तो फिर उसके बाद बैठ जाएंगे और काम ना देर-देर होता रहेगा अब ही तुरंत हम पोछा लगा कि आए पैर और अच्छे से हाँ पैर और पोछ उचके आराम से आए आरे हम अच्छे के लिए बोल रहें कि पुरा पैर पैर नहीं से हैं मेरे पैर जबीन पर हम इसी लिए तो टिंसन है कि आपके पैर तो अभी शाम का साथ बजने वाला है और आज महरम के साथ तारी तो सब लोग फाते होते आते लाते और सुबह से ही ना मेरी तव्यत नहीं अच्छी थी जबकि कामों सब किये नहा लिए किचान उचन सब कुछ क्लीन कर लिए लेकिन फिर उसके बाद दगा खा के जो सोई तुम सोई रह गये तो चलिए दिखाते हैं आज फात्या तो नहीं करा है लेकिन हा माशालों गर इतना बड़ा है कि सब के आज से आ गया अपने लिए मैकरोनी चड़ाई थी लेकिन मैकरोनी बनाने का टाइम नहीं मिला क्योंकि सब लोग आना जाना और फोन करकर करके कि आओ सिदनी ले जाओ और तो इसी लिए दिखाते हैं देखिए कटोरी कटोरी और घड़ी भी देख लीजिए आज हमसे घड़ी गिर गई जाला साप कर रहे थे और घड़ी पता नहीं कैसे गिर गई इसका जो काच है वह भी टूट गया है तो अब फिलाल यहीं पर रख दिया और दिखाते हैं आप लोग को मत शोर कर बिटा तो यहां देखिए मलीदा रहम चिकन इधर रखा हुआ है इधर मलीदा रहम और यह बादी शर्वत का फात्या कराई थी वो और इधर सब जगह यह देखिए यह देखिए यह देखिए इधर यह देखिए और इधर न प्लाव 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 है तो आज प्लाव में चने की डाल डाल के बनता है यह देखिए तो यह फायदा होता है जॉइन फैमिली में रहने का आज ऐसा नहीं सुपा से हैसा लग रहा था कि हाँ और जब हम सोचेते कि मेरी तब्ले थोड़ी से भी अच्छे लगेगी ना तो हम बना लेंगे जो नहीं बनेगा त तो चलिए चाय पी लेते हैं अधरपाली भी चाय खौली नहीं थी बैटा तो तो चलिए लेकिन कड़ नहीं रहने है तो चलिए थोड़ा दिले लेटेंगे वर आज वीडियो भी ना एडिट नहीं किये क्योंकि मेरे सर में इदन दरद हो रहा है अपकल पूरा घर पड़ा था बुखार में हमको पता चला कि हां सबको बुखार है डॉक्टर आया सबको सूई लगा के गया और अभी सब लोग हमसे कह रहे हैं कि चलिए आपको भी सूई लग और हम लोग यहां जो डॉक्तर आते ना वह सिफ सूई लगाते उनको पता नहीं क्या है बच्चे हैं अगर उल्टी हो रहा है लेडरिंग हो रहा है कुछ भी हो रहा है तो सबको बस सूई लगाते हैं और यहीं चीज़ हमको पसंद ने हो जाते हैं लेकिन सब्सम्रन ठीक जी हो जाते तो देखिए कि तप मपसीना पसीना हो रहा है और सर में ध्जंडु बाम लगाए है तोड़ा सा अराम करेंगी और हो सकेगा तो आज वीडियो नहीं आएगा कल वीडियो जाएगा और वीडियो नहीं जादा चूट मैकरोनी बनाई थी तो वर्तन थोड़ा सा हो गया था और सब्जी ये लेकर आये तो भी जा रहे थे फ्रीज में रखने के लिए तो हम सचे कि क्यों ना आप लोगों को दिखा देते है उस दिन सब्जी कुछ भी लेकर नहीं आया था तो लेकिन हाने नुआ जरूर आया है जै ये बोड़ा है बोदी जिसको आप लोग बोलते हैं वह हम लोग बोड़ा बोलते हैं बोड़ा है गोभी है और निनुआ अर्वी और करेला ये इसमें लेकर आये हैं और ये इसमें है आलू और प्याज ठीक है तो सब्जी काफी ज्यादा हो गई है हो गया है और हफते भर तो आराम से चल जाएगा